So good morning. आज हम लोग जा रहे हैं Noida to Agra. आज का जो ये ट्रिप है वो हमारा रहेगा Noida to Agra का। सो, आज हम लोग बेसिकली रोड ट्रिप करने वाले हैं अपने इस बाइक से। सो, ये मेरा बाइक है बजाज एवेंजर, और, और इसी से आज हम लोग अपना रोड ट्रिप तय करेंगे आगरा के लिए। तो पूरा बैग पैक हमारा तैयार है, बस एक ही बैग है इसमें, एक ही बैग में सारा सामान हमने रख लिया है। एंड बस अब निकलने ही वाले हैं यहाँ से। अभी मैं अपने गैराज में हूँ एंड साथ में दो आदमी। सो, अभी हम लोग गौर सिटी से निकल चुके हैं एंड धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं। अब अभी अभी साढ़े सात बज रहा है, घर से हम लोग निकले हैं सात बजे एंड अभी आधा घंटा तो हो गया हम लोग घर से दाएं बाएं होते हुए ही। अभी तो मेन हम लोग यमुना एक्सप्रेसवे पर आए भी नहीं हैं। तो ये अभी जो ये सीधा वाला रास्ता है ये चला जाएगा नोएडा दिल्ली के लिए, और ये हम लोग का जाना है यमुना एक्सप्रेसवे। ये इसी वाले रास्ते से हम लोग मथुरा, आगरा, अलीगढ़ जा सकते हैं। तो अभी इस साइड हम लोग स्लाइटली लेफ्ट लेके अभी हम लोग आगे बढ़े हैं। Welcome to Yamuna expressway, yo Agra एक सौ पचासी किलोमीटर।
सो ये अभी आप पूरा नज़ारा भी देखिए। अभी हम लोग आ चुके हैं यमुना एक्सप्रेसवे पर और अभी मुझे घर से चले हुए लगभग एक घंटा हो गया है, सवा एक घंटा हो गया है और अब जाकर हम लोग यमुना एक्सप्रेसवे पर पहुंचे हैं। चूँकि धीरे धीरे मैं चल रहा था, ज़्यादा स्पीड में मैं नहीं चल रहा हूँ। अभी हम लोग काफ़ी आगे तक आ चुके हैं एंड ये बेसिकली जेपी ग्रीन्स का स्मार्ट सिटी वाला इलाका है। और अभी आपको मैं पीछे में एक बहुत ही ज़बरदस्त सीन दिखाता हूँ, बहुत शानदार है। तो अभी ये जो आप मेरे पीछे में देख रहे हैं, बहुत छोटा छोटा दिख रहा होगा, ये बेसिकली रेस ट्रैक है। जो आप लोगों ने सुना होगा वो बेसिकली यही है, बुद्ध बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट करके इसका नाम है। यमुना एक्सप्रेसवे है। गाड़ियों की स्पीड आप देखिए, सौ से नीचे कोई बात ही नहीं करता है, लेकिन हम लोग बाइक वाले हैं, ज़रा सा स्पीड को अपने कंट्रोल में रखे। मैं बेसिकली ज़्यादा से ज़्यादा सेवेंटी और बीच बीच में एटी ले ले रहा हूँ, अदरवाइज मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा स्पीड में ना चलें, जबकि स्पीड का रोड है, बट अपना सेफ्टी भी ज़रूरी है, उस सेफ्टी को ध्यान में रखकर चलना है, क्योंकि भाई ये यमुना एक्सप्रेसवे है। अभी हम लोग का नेक्स्ट स्टॉपेज होने वाला है एक ढाबा, जहाँ पर हम लोग कुछ ब्रेकफास्ट वगैरह करेंगे, क्योंकि घर से हम लोग कुछ खा पी कर आए नहीं, एक बस नारियल पानी पिए। आगरा ट्रिप का ताज़ा खबर ये है कि टाइम हो चुका है नौ, हम लोग घर से निकले थे सात। इतना धीरे धीरे हम लोग चल रहे हैं कि अभी तक लगभग सिर्फ पैंतालीस किलोमीटर का रास्ता हमने तय किया है। सितंबर में हम लोग जा रहे हैं, सितंबर दो हज़ार बाईस में, और धूप इतना ज़्यादा टाइट है, काफ़ी गर्मी लग रही है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी लग रही है। जब गाड़ी तेज़ी से चल रहा है तब उतना ज़्यादा गर्मी नहीं लग रहा है, लेकिन जैसे ही गाड़ी रुक रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा गर्मी लग रहा है। सो, इस चीज़ का मुझे ध्यान रखना चाहिए था, थोड़ा और पहले आना चाहिए था, I think so, but it's okay, plan है, this is the plan कि धीरे धीरे चलना है सफ़र का मज़ा लेना है। थोड़ा गर्मी भी लगेगा, चलेगा, चलता है ना बॉस। जो ये भी आप देख लो, आगरा है एक सौ उनसठ किलोमीटर, मथुरा सौ, अलीगढ़ चौंसठ, अलीगढ़ चौहत्तर किलोमीटर, पलवल तिरपन किलोमीटर। बाइक किधर रखना है?
कहीं भी लगा दीजिए, आगे लगा दीजिए।
ढाबा ये है कि ये है।
ढाबा तो आप पल्ली तरफ पेट्रोल पंप उस साइड।
तो अभी जहाँ पे हम लोग आए हैं ये बेसिकली यहाँ पे रेस्टोरेंट है, स्टारबक्स है, सबवे है, बरिस्ता है, हर चीज़ है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं रेस्टोरेंट है। लेकिन अगर आपको देसी खाने का मज़ा लेना है तो चलना होगा ढाबा में। बेसिकली हम लोग जाएंगे वहीं पे। सो ये बेसिकली ढाबा है जहाँ पर मैं आया हूँ और यहाँ पे सब कुछ है। आ, जैसे ये वेज बिरयानी है, यहाँ पे कुछ और है। सो ये है वेज बिरयानी, कुछ खास नहीं है, चावल भी टाइट है, थोड़ा बहुत इसमें सोयाबीन डाला है, एक दो पनीर है, पता नहीं उतना टेस्टी तो नहीं है बट it's okay, खा सकते हैं। इसको खाने के बाद मैंने सोचा है कुछ और खाऊंगा क्योंकि उतना टेस्टी नहीं है जितना <laughs> होना चाहिए था। अभी ब्रेकफास्ट हो गया, काफ़ी लंबा टाइम लिया हमने, बहुत देर तक हम लोग बैठे रहे, लगभग चालीस पैंतालीस मिनट हम लोग यहाँ पे रुके। खाने के बाद अब हम लोग का राइड यहाँ से स्टार्ट होगा। अभी भी यहाँ से ढाई घंटे का दूरी ये शो कर रहा है। सो, अभी जहाँ पे मैं था वो कुछ ऐसा है, आप ये बैक में देख सकते हैं। यहाँ पे पार्किंग सब कुछ दिया हुआ है, गाड़ी वाड़ी जिसका अपना पार्क कर लो। हम लोग तो भाई बाइक से हैं। तो ये है यमुना एक्सप्रेसवे का पहला टोल प्लाजा। अभी देखते हैं क्या लेता है बाइक का। टू व्हीलर का रेट रखा हुआ है दो सौ पाँच रुपया, बोर्ड पे जो लिखा हुआ था। अभी देखते हैं आगे ये क्या मांगता है।
काफ़ी ज़ोर से प्यास लग रहा था और गाड़ी में तेल भी कुछ कम हो गया है। सो यहाँ पर एक छोटा सा स्टॉपेज है, तो यहीं पे मैं आ गया। ये आप देख सकते हैं पीछे में ढाबा है, यहाँ पे भी आप चाहें तो खा सकते हैं। वैसे हम लोग तो पहले भी एक ढाबा में खाना खा चुके थे, लेकिन अगर आप उधर से आ रहे हैं तो एक ढाबा है, उसका नाम है शिवा ढाबा। I think वो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि जिस ढाबे पे हम लोग खाने के लिए गए थे वो उतना ज़्यादा ठीक लगा नहीं, तो आप लोग उसको प्रेफर कर सकते हैं। वैसे यहाँ पे सब कुछ है, जन सुविधा भी है और खाने पीने हर चीज़ के लिए आइटम है, तो आप इसको प्रेफर कर सकते हैं। तो आगरा ट्रिप का ताज़ा ताज़ा अपडेट है ये कि अब यहाँ से आगरा मात्र साठ किलोमीटर के आसपास का दूरी रह गया है एंड हम लोगों ने एक अच्छा खासा दूरी तय कर लिया। ये मैं बीच हाईवे में हूँ और अभी टाइम हो गया साढ़े ग्यारह। सात बजे हम लोग घर से निकले थे, साढ़े ग्यारह। मैं बहुत ही स्लो चल रहा हूँ, लेकिन मैं एक, एक बात बता दूँ आपको, अगर आप हाईवे में हैं तो स्लो चलने में ही भलाई है। बहुत ज़्यादा स्पीड चढ़ के कहाँ जाना है, वहीं तो जाना है। और असली मज़ा तो रोड ट्रिप का ऐसे ही है, धीरे धीरे चलो, रुक रुक के चलो, मज़े लेते हुए चलो। सो, अभी एक जगह हम लोग आए हैं और सिर्फ यहाँ से मात्र बीस किलोमीटर की ही दूरी रह गई है आ, जो हमें तय करना है। अभी एक जगह ढाबा था, वहाँ पे हम लोग आ गए ये कोक शोक पीने के लिए। काफ़ी देर हो चुका है, बट एक ब्रेक ज़रूरी है। आ, ये वो ढाबा है, इसका नाम है the destination test. यहाँ पे सब कुछ आपको मिल जाएगा। इस पे मैंने देखा कि दो तीन ढाबा हैं जो कि अच्छी क्वालिटी के हैं। और एक चीज़ और मैं बता दूं ज़रा सा टोल के बारे में। जब भी आप नोएडा से यहाँ पे आएंगे आगरा के लिए तो इसमें तीन टोल प्लाजा मिलता है। सो एक ही जगह आप तीनों का कटवा लीजिए, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। बाइक के लिए मुझे दो सौ पाँच रुपया देना पड़ा था और कार के लिए I think इससे ज़्यादा लगेगा। कितना लगेगा ये मुझे नहीं पता, बट सबसे कन्वीनियंट यही है कि एक ही बार आप कटवा लो और बस सब निकलते जा रहे हो। धूप बहुत ज़्यादा हो रही है, साढ़े बारह होने जा रहा है। अब सीधा होटल में मिलते हैं।
So finally hotel में आ गए एंड ये सफ़र बड़ा ज़बरदस्त रहा। हम लोग आने में कुछ ज़्यादा टाइम लग गया, इसमें दो राय नहीं है। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है कि मैं धीरे धीरे गाड़ी चला रहा था, बहुत मैं तेज़ गाड़ी नहीं चलाया, बीच बीच में ब्लॉगिंग करने के लिए रुकना पड़ा, ब्रेकफास्ट करने के लिए या छोटा मोटा कुछ आ, खाने पीने के लिए रुकना पड़ गया, तो इसीलिए थोड़ा सा स्लो था। अदरवाइज बीच में मैं काफ़ी स्पीड में किया हूँ। आज का जो मैं बाइक राइड किया, हाईएस्ट स्पीड था मेरा एक सौ अट्ठारह किलोमीटर पर आवर, और ये बाइक था एवेंजर, बड़ा ही ज़बरदस्त था, कोई टाइप का दिक्कत नहीं हुआ। सो, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो, फिलहाल वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care, bye bye.